Welcome to educator bug. कैसे हैं आप सब स्टूडेंट्स? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नेरिस के एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में। नेरिस के एक्सक्रीटरी सिस्टम के साथ साथ इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे respiration in nereis. Nereis में जो है वो रेस्पिरेशन किस टाइप से होता है। तो एक ही वीडियो में हमारे दो Topic कवर हो रहे हैं। नेरिस का excretory system को भी इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे, साथ साथ में जो रेस्पिरेशन होता है नेरिस में वो भी इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आप वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आप स्किप करेंगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, तो आप वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Excretory system of nereis. Excretory system को जानने से पहले हम देख लेते हैं एक्सक्रीशन होता क्या है। बॉडी में जितना भी वेस्ट नाइट्रोजनस मटेरियल है जिसकी बॉडी को कोई नीड नहीं है, उसको बॉडी से बाहर निकालना, वही प्रोसेस क्या कहलाता है, एक्सक्रीशन कहलाता है। तो इस प्रोसेस को करने के लिए बॉडी में कुछ स्पेशल ऑर्गन्स रहेंगे जो कि वेस्ट नाइट्रोजनस मटेरियल जो है उसको बॉडी से बाहर निकालने में हेल्प करेंगे। तो उन ऑर्गन्स को हम क्या कहते हैं, एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स कहते हैं। तो ये जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो एक तरह का नेटवर्क बना लेते हैं, तो वही क्या कहलाता है, हमारा excretory system कहलाता है। The excretory organs of Nereis include a series of paired segmentally arranged coiled tubes. These are known as nephridia. Nereis की अगर हम बात करें, नेरिस में जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो क्या है। नेरिस के हर एक सेगमेंट में हमें पता है कि जो नेरिस है उसकी बॉडी कैसी होती है, सेगमेंटेड होती है, सेगमेंट्स में डिवाइड है। तो इसके हर एक सेगमेंट में जो है वो एक पेयर जो है कॉइल ट्यूब्स का अरेंज रहता है। हर एक सेगमेंट में, हर एक सेगमेंट में क्या है, सीरीज वाइज में क्या अरेंज है, कॉइल ट्यूब्स अरेंज्ड है। इन्हें हम क्या कहते हैं, नेफ्रीडिया कहते हैं। तो जो इसका एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो क्या है, नेफ्रीडिया है। A pair of them is present in each body segment except anterior and posterior segments. Nereis की बॉडी के जो एंटीरियर सेगमेंट है और जो पोस्टीरियर सेगमेंट है उनको छोड़ करके बाकी जितने भी सेगमेंट्स हैं उनमें जो है वो एक पेयर नेफ्रीडिया प्रेजेंट रहता है। क्योंकि हमने अभी देखा हर एक सेगमेंट में क्या प्रेजेंट है, एक पेयर नेफ्रीडिया प्रेजेंट है, जो कि इसका क्या है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। बट यहाँ पे बताया गया है एक्सेप्शन है, यहाँ पर एंटीरियर और पोस्टीरियर सेगमेंट में जो है वो नेफ्रीडिया नहीं होता, बाकी जितने भी सेगमेंट्स हैं उसमें एक पेयर नेफ्रीडिया प्रेजेंट रहता है। The nephridia of Nereis is macroscopic structure being visible to the naked eye. ये जो नेफ्रीडिया है नेरिस का जो कि एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो कैसा होता है, मैक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर होता है। मैक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर कहने का मतलब है इसका जो साइज़ है वो ज़्यादा छोटा नहीं होगा। अगर यहाँ पे माइक्रो होता तो कह सकते थे हम इसको सिर्फ माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं, बट यहाँ पे कहा गया है ये मैक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है। इसको हम अपनी नेकेड आई के थ्रू भी देख सकते हैं, क्योंकि क्या है ये मैक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर है, इसका जो साइज़ है वो ज़्यादा छोटा नहीं है, तो इसको हम ईजिली अपनी नेकेड आई के थ्रू देख सकते हैं। A nephridium is made up of two parts, body of nephridium और neck of nephridium. अब ये जो नेफ्रीडिया है जिसे हम नेफ्रीडियम भी क्या है वो दो पार्ट से मिलकर के बना होता है।
एक तो होता है बॉडी ऑफ नेफ्रीडियम, इसकी बॉडी, और जो है वो सेकेंड है वो है नेक ऑफ नेफ्रीडियम। यहाँ हम देख सकते हैं ये नेफ्रीडिया का स्ट्रक्चर दिखाया गया है। अभी हम इसको अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं body of nephridium. The main body of nephridium is an irregular oval glandular mass placed transversely in the segment. Nephridium की जो मेन बॉडी होती है वो कैसी होती है? इरेगुलर होती है, ओवल शेप की हमें देखने को मिलती है और ग्लैंडुलर मास के फॉर्म में होती है। और कहाँ पे प्रेजेंट रहती है? सेगमेंट में जो है वो ट्रांसवर्सली अरेंज रहती है, ये ट्रांसवर्सली प्लेस्ड रहती है। ट्रांसवर्स कहने का मतलब है इस टाइप से जो है वो अरेंज रहती है। ये हम देख सकते हैं ये इसका सेगमेंट है, तो इस इसी टाइप से जो है वो ट्रांसवर्स जो है वो अरेंज रहेगी। Its terminal part is non-ciliated and opens to the exterior by a minute nephridiophore situated ventrally at the base of the parapodium. ये हम देख सकते हैं यहाँ पे नेफ्रीडियम का स्ट्रक्चर दिखाया है। ये वाला जो रीजन होएगा इसका, ये नेक वाला पार्ट होएगा, जबकि ये क्या है, ये इसकी बॉडी है। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो इसका टर्मिनल पार्ट है, ये टॉप वाला पार्ट है, वो नॉन सिलिएटेड होता है। ये क्या है, इसका टॉप वाला पार्ट है, नॉन सिलिएटेड है ये, और ये बाहर की तरफ ओपन होता है एक छोटी सी ओपनिंग जिसे हम नेफ्रीडियोपोर कहते हैं। ये हम देख सकते हैं ये क्या है, नेफ्रीडियोफोर है। अब ये नेफ्रीडियोफोर कहाँ पे प्रेजेंट है, ये वेंट्रली, वेंट्रल सरफेस पे at the base of the parapodium, parapodium के बेस पे। यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ हम मान लेते हैं ये इसका क्या है, एक सेगमेंट है, इसमें क्या है, एक पेयर नेफ्रीडियम प्रेजेंट है। यहाँ पे हम नेफ्रीडियम के बॉडी वाले पार्ट के बारे में बात करें तो इसका जो टर्मिनल पार्ट है वो नॉन सिलिएटेड है और बाहर की तरफ नेफ्रीडियोफोर के थ्रू ओपन हो रहा है। तो नेफ्रीडियोफोर कहाँ पे प्रेजेंट है, ये जो पैरापोडिया है इसके बेस पे जो है वो नेफ्रीडियोफोर प्रेजेंट रहेगा, इसके बेस पे जो है वो नेफ्रीडियोफोर बाहर की तरफ ओपन होता है। नेक्स्ट है वो है neck of nephridium. It is the anterior narrow prolongation of the body of the nephridium. ये जो नेक ऑफ नेफ्रीडियम है ये नेफ्रीडिया का एंटीरियर पार्ट है और ये कैसा है, नैरो होता है। ये हम देख सकते हैं ये ये वाला पार्ट जो है वो इसका नेक वाला पार्ट है। The neck pierces the septum and enters the segment in front of it. अब ये जो नेफ्रीडियम की नेक है वो क्या कर देती है, सेप्टम को परसिस्ट कर देती है, उसको जो है वो डिस्ट्रॉय कर देती है या उसको कट कर देती है, और कहाँ पे एंटर कर जाती है, जो इसके सामने वाला जो सेगमेंट है उसमें एंटर कर जाती है। ये जो नेक है, ठीक है ना, नेक जो है वो किसको, सेप्टम को परसिस्ट कर देती है, उसको क्या नाम है, कट कर देती है, डिस्ट्रॉय कर देती है, और इसके जो सामने इसके फ्रंट में जो सेगमेंट है उसमें एंटर कर जाती है। Here it opens into the coelom by a wide ciliated funnel which is known as nephrostome or nephridiostome. अब ये जो नेफ्रीडियम का नेक है या नेक ऑफ नेफ्रीडियम है, ये बाहर की तरफ जो है वो सिलोम में ओपन होता है। किसके थ्रू ओपन होएगा, एक वाइड चौड़ी सिलिएटेड फनल जिसे हम क्या कह रहे हैं, नेफ्रोस्टोम या नेफ्रीडियोस्टोम कह रहे हैं, उसके थ्रू बाहर सिलोम में ओपन होता है। हम देख सकते हैं ये क्या है, नेफ्रीडियम की नेक है। अब ये जो नेक ऑफ नेफ्रीडियम है ये बाहर सिलोम में किसके थ्रू ओपन होता है, ये हम देख सकते हैं ये नेफ्रोस्टोम या जिसे हम नेफ्रीडियोस्टोम कह रहे हैं उसके थ्रू ओपन होता है बाहर सिलोम में। The ciliated margin of the nephrostome is irregular, being produced into numerous narrow finger-like projections.
All these projection have ciliated margins. अब यहाँ पे बताया गया है कि जो नेफ्रोस्टोम के जो सिलिएटेड मार्जिन्स है वो कैसे होते हैं, इरेगुलर होते हैं और किस में प्रोड्यूस हो जाते हैं, वो बहुत सारे पतले पतले जो है फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में प्रोड्यूस हो जाते हैं, मॉडिफाइड हो जाते हैं। और ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है, इन प्रोजेक्शंस के क्या होते हैं, सिलिएटेड मार्जिन्स होते हैं। ये हम देख सकते हैं जो नेफ्रोस्टोम है इसके जो सिलिएटेड मार्जिन्स हैं वो किस में प्रोड्यूस हो गए हैं, वो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में प्रोड्यूस हो गए हैं। ये हम देख सकते हैं बहुत सारे जो है फिंगर लाइक प्रोजेक्शन हमें देखने को मिल रहे हैं। एक बार मैं आपको जल्दी से इसका स्ट्रक्चर यहाँ डायग्राम में समझा देती हूँ। जो नेफ्रीडिया है वो क्या है, नेरिस का एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, वो एक्सक्रीशन में पार्ट लेगा। ये जो नेफ्रीडिया है ये दो पार्ट से मिलकर के बना होता है, एक होता है बॉडी ऑफ नेफ्रीडियम और एक होता है नेक ऑफ नेफ्रीडियम। ये वाला जो पार्ट है इसे हम क्या कहते हैं, नेफ्रीडिया की बॉडी वाला पार्ट कहते हैं या बॉडी ऑफ नेफ्रीडियम कहते हैं। अब ये हम देख सकते हैं इसमें क्या है, ये टर्मिनल डक्ट है। इसका ये जो टर्मिनल एंड है, ये टॉप वाला एंड है, ये बाहर की तरफ एक ओपनिंग के थ्रू ओपन होता है, जिसे हम क्या कह रहे हैं, नेफ्रीडियोफोर कह रहे हैं। ये जो नेफ्रीडियोफोर है ये पैरापोडियम के बेस पे प्रेजेंट रहेगा, तो वहाँ पे जो है वो बाहर की तरफ ओपन हो जाएगा। ये हम देख सकते हैं ये यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, ये सिंक्टियम प्रेजेंट है नेफ्रीडिया का। साथ साथ में हम यहाँ देख सकते हैं ये क्या है, नेफ्रीडियल ट्यूब्यूल्स है। ये हम देख सकते हैं ये क्या है, ये नैरो सी नेफ्रीडियम ट्यूब्यूल्स है। जबकि अगर हम नेफ्रीडिया का ये जो नेक वाला पार्ट देखें, ये क्या है, इसका नेक वाला पार्ट है। ये जो नेक वाला पार्ट है ये हमें कैसे दिख रहा है, नैरो देखने को मिल रहा है। और ये जो नेक है ये सिलोम में एक वाइड ओपनिंग के थ्रू या वाइड फनल के थ्रू ओपन होता है। इस सिलिएटेड फनल को हम क्या कहते हैं, नेफ्रोस्टोम या नेफ्रीडियोस्टोम कहते हैं। हम देख सकते हैं ये क्या है, नेफ्रोस्टोम है। अब इस नेफ्रोस्टोम के जो मार्जिन है वो कैसे हैं, हमें इरेगुलर देखने को मिल रहे हैं और किस में प्रोड्यूस हो जाते हैं, वो बहुत सारी छोटे छोटे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में प्रोड्यूस हो जाते हैं। ये हम देख सकते हैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में प्रोड्यूस हो गए। तो ये था पूरा नेफ्रीडिया का स्ट्रक्चर, बहुत ही ईजी है। इमेज थोड़ा यहाँ पे गंदा हो गया लेकिन आई होप आपको समझ में आ गया होगा। कमेंट में आप मुझे ज़रूर बताएंगे यस मैम हमको समझ में आ गया अच्छे से, बिल्कुल। अब हम डिस्कस कर लेते हैं फिजियोलॉजी ऑफ एक्सक्रीशन। अब ये तो हमने देख लिया कि जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो नेफ्रीडिया है। अब ये जो नेफ्रीडिया है काम किस तरह से करेगा, बॉडी में जो नाइट्रोजनस वेस्ट मटेरियल है उसको बॉडी से बाहर निकालने का किस तरह से काम करेगा। The outer surface of nephridia is richly supplied with blood capillaries. Nephridia का जो आउटर सरफेस है उसमें क्या प्रेजेंट रहती है, बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज प्रेजेंट रहती हैं। The gland cells present in the wall of the ciliated tube extract waste material, chiefly ammonia, from the blood. Ciliated tubes की वॉल्स में जो ग्लैंड सेल्स प्रेजेंट रहती हैं वो क्या एक्सट्रैक्ट कर लेती है, जितना भी वेस्ट मटेरियल है बॉडी में उसको एक्सट्रैक्ट कर लेती है। अब जो वेस्ट मटेरियल है नेरिस की बॉडी में वो किसके फॉर्म में होता है, अमोनिया के फॉर्म में होता है। जो अमोनिया है वो इसका क्या है, वेस्ट मटेरियल है।
तो जो सिलिएटेड ट्यूब्स की वॉल्स में जो ग्लैंड सेल्स होती हैं वो वेस्ट मटेरियल को जो है वो ब्लड से एक्सट्रैक्ट कर लेती है, ब्लड से जो है वो अमोनिया को एक्सट्रैक्ट कर लेती है, क्योंकि अमोनिया क्या है, इसका वेस्ट मटेरियल है, उसको ही बॉडी से बाहर निकालना है, तो ये ब्लड से जो है वो अमोनिया को एक्सट्रैक्ट कर लेती हैं। These wastes are expelled out of the body through nephridiopore. अब ये जो वेस्ट मटेरियल है जो कि अमोनिया है, इसको उसने एक्सट्रैक्ट कर लिया, अब इसको जो है वो बॉडी से बाहर निकालना है, तो ये जो वेस्ट है उसको बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है, किसके थ्रू, नेफ्रीडियोफोर्स के थ्रू। हम देख सकते हैं क्या है, नेफ्रीडियोफोर प्रेजेंट है, इसके थ्रू ही जो है वो जो वेस्ट मटेरियल है वो बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है। अब ये नेफ्रीडियोफोर कहाँ पे प्रेजेंट होता है, हमने देखा था जो नेरिस की बॉडी है उसके हर एक सेगमेंट में क्या होता है, पैरापोडिया होता है, तो पैरापोडिया के बेस पे नेफ्रीडियोफोर प्रेजेंट होता है, तो इसके थ्रू जो है वो बॉडी से बाहर निकल दिया जाएगा, क्या, वेस्ट मटेरियल। तो इस टाइप से जो है वो एक्सक्रीशन का जो है प्रोसेस परफॉर्म होता है और बॉडी से जितना भी वेस्ट मटेरियल है उसको बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है। आई होप गाइज आपको ये जो excretory system है नेरिस का वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। बहुत ही छोटा सा टॉपिक था, आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम डिस्कस कर लेते हैं नेरिस में जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस है, जो नेरिस है वो सांस किस तरह से लेता है। ये भी छोटा सा टॉपिक है, इसको भी जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। Gills or any other special organs of respiration are absent in Nereis. हमें पता है किसी भी फिजियोलॉजी को कंप्लीट करने के लिए बॉडी में स्पेशल ऑर्गन्स प्रेजेंट रहते हैं। जैसा कि अभी हमने देखा एक्सक्रीशन के प्रोसेस को परफॉर्म करने के लिए इनकी बॉडी में एक्सक्रीटरी ऑर्गन था जो कि नेफ्रीडिया था। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो गिल्स और जो अदर स्पेशल ऑर्गन्स होते हैं रेस्पिरेशन के लिए वो नेरिस में एब्सेंट होते हैं। कहने का मतलब है नेरिस में कोई भी स्पेशल ऑर्गन नहीं है रेस्पिरेशन के लिए। अब जो रेस्पिरेशन है वो किस तरह से होएगा आगे हम देख लेते हैं किस तरह से होएगा। ऐसा तो नहीं है रेस्पिरेशन नहीं शो करेगा, करेगा शो, वो किस तरह से होगा ये हम देख लेते हैं। Exchange of gases take place through general body surface but more specially by the flattened parapodia. अब जो एक्सचेंज है गैसेस का, एक्सचेंज ऑफ गैसेस कहने का मतलब है ऑक्सीजन जो है वो ले लेगा और जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको बॉडी से बाहर निकालेगा। तो ये प्रोसेस क्या है, ये एक्सचेंज ऑफ गैसेस ही तो है ना, ठीक है ना। ऑक्सीजन को लेना और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ना, ये क्या है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस ही तो है। तो जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस है वो किसके थ्रू होता है, बॉडी सरफेस के थ्रू होता है। इनकी जो बॉडी का सरफेस होता है इसके थ्रू ही जो है वो गैसेस एक्सचेंज होएगा। फिर यहाँ पे बताया है कि ज़्यादातर मोर स्पेशली जो है वो फ्लैटेंड पैरापोडिया के थ्रू होता है, क्योंकि हमें पता है कि जो नेरिस है इसकी बॉडी में क्या प्रेजेंट है, पैरापोडिया प्रेजेंट है। हर एक सेगमेंट में क्या है, पैरापोडिया है, एक पेयर पैरापोडिया है। तो जो ज़्यादातर जो एक्सचेंज है वो किसके थ्रू होता है, ये फ्लैटेंड पैरापोडिया के थ्रू होता है। ये कैसे होते हैं, फ्लैटेंड होते हैं। Each parapodia has an extensive network of capillaries and is profusely supplied with blood. हर एक पैरापोडिया में लार्ज नंबर में जो है वो कैपिलरीज का नेटवर्क प्रेजेंट रहता है और साथ साथ में जो है वो उसमें ब्लड भी प्रेजेंट रहेगा।
यहाँ पे क्या बताया गया है, हर एक पैरापोडिया में क्या है, लार्ज नंबर में हमें कैपिलरीज का नेटवर्क देखने को मिल रहा है। अब कैपिलरीज है उस पर क्या होगा, ब्लड तो होगा ही, तो जो कैपिलरीज है उसमें जो है वो ब्लड भी प्रेजेंट रहता है। प्रोफ्यूजली कहने का मतलब है लार्ज क्वांटिटी में जो है वो ब्लड भी प्रेजेंट रहता है। The blood running through these capillaries gives up the carbon dioxide collected from the tissue and receive oxygen dissolved in the surrounding water. जो पैरापोडिया में कैपिलरीज प्रेजेंट है इनमें जो है वो ब्लड रन कर रहा होता है, जो ब्लड है फ्लो कर रहा होता है। तो ये जो ब्लड है वो टिश्यू में जितना भी कार्बन डाइऑक्साइड है उसको कलेक्ट कर लेता है, उसको कलेक्ट कर लिया और जो बाहर सराउंडिंग में जो वाटर प्रेजेंट है उससे क्या रिसीव कर लेता है, वो ऑक्सीजन को रिसीव कर लेता है। ऑक्सीजन को ले लिया और जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको बॉडी से बाहर निकाल दिया, एक्सचेंज कर दिया। पहले क्या करा इसने, टिश्यू से जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को कलेक्ट करा। किसने, जो कैपिलरीज में ब्लड है वो क्या करता है, जितने भी टिश्यू हैं उनसे जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को कलेक्ट करा, फिर उसने कलेक्ट कर लिया, फिर उसको बाहर सराउंडिंग में छोड़ दिया, वाटर है उसमें जो है वो एक्सचेंज कर दिया। बदले में क्या ले लिया, जो वाटर में जो है डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसको रिसीव कर लिया, उसको गेन कर लिया। जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको क्या कर दिया इसने, चेंज कर लिया, किससे, ऑक्सीजन से। ऑक्सीजन को ले लिया और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ दिया। तो इस टाइप से जो है वो गैसेस एक्सचेंज हो गया। Oxygen diffuses from the surrounding water into the blood through the integument or parapodia surface due to great partial pressure in comparison to blood. अब जो सराउंडिंग वाटर है नेरिस के आसपास जो वाटर प्रेजेंट है उसमें क्या डिजॉल्व है, ऑक्सीजन डिजॉल्व है। अब ये जो ऑक्सीजन है वो डिफ्यूज हो गया ब्लड में, किसके थ्रू, इंटेग्यूमेंट और पैरापोडिया सरफेस के थ्रू। पैरापोडिया सरफेस के थ्रू जो है वो बाहर सराउंडिंग में जो डिजॉल्व ऑक्सीजन था वो किस में डिफ्यूज हो गया, जो पैरापोडिया में जो ब्लड है उसमें क्या हो गया, डिफ्यूज हो गया। किसके थ्रू, पैरापोडिया के सरफेस के थ्रू। अब ये जो है वो किस वजह से हुआ, इसके पीछे का कारण क्या है, क्योंकि जो बाहर सराउंडिंग में जो वाटर प्रेजेंट है उसका जो पार्शियल प्रेशर है वो कैसा है, ग्रेट है, ज़्यादा है किसके कंपैरिजन में, ब्लड के कंपैरिजन में। ब्लड का जो पार्शियल प्रेशर है वो कम है, जो बाहर सराउंडिंग वाटर है उसका पार्शियल प्रेशर ज़्यादा है। तो इसी डिफरेंस की वजह से जो कैपिलरीज में जो ब्लड प्रेजेंट है उसमें डिफ्यूज़ हो गया। कहाँ पे, पैरापोडिया में। किसके थ्रू, पैरापोडिया के सरफेस के through. Similarly from the blood carbon dioxide diffuses into the surrounding water due to great partial pressure than the surrounding water. इसी तरह से जो ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट था वो डिफ्यूजेस कहाँ हो गया, बाहर सराउंडिंग वाटर में डिफ्यूजेस हुआ। किस वजह से हुआ, किस कारण की वजह से हुआ, कि यहाँ पे उसका ऑपोजिट है। यहाँ पे जो ब्लड है उसका पार्शियल प्रेशर ज़्यादा है, ग्रेट है, किसके कंपैरिजन में, बाहर जो सराउंडिंग वाटर है उसके कंपैरिजन में। तो ये बिल्कुल ऑपोजिट था। यहाँ पे क्या बताया गया है उसको मैं आपको आसानी से समझा देती हूँ। यहाँ पे हम मान लेते हैं ये क्या है, पैरापोडिया का सरफेस है। इधर क्या है, यहाँ पे वाटर प्रेजेंट है, वाटर है, और इधर हम देख सकते हैं ये पैरापोडिया है, इसमें इधर कैपिलरीज है जिसमें ब्लड है। अब यहाँ ब्लड में क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है, बाहर वाटर में क्या डिजॉल्व है, ऑक्सीजन डिजॉल्व है। ये क्या है, इसका सरफेस है, पैरापोडिया का सरफेस है। अब जो ऑक्सीजन बाहर डिसॉल्व है वाटर में, वो कहाँ पर डिफ्यूज़ करेगी? यहाँ अंदर ब्लड में डिफ्यूज़ करेगी। किसके थ्रू? पैरापोडिया के सरफेस के थ्रू। अब ये जो है वो अंदर की तरफ डिफ्यूज़ क्यों कर रही है, ब्लड में क्यों डिफ्यूज़ कर रही है? क्योंकि ये जो बाहर वाटर में जो प्रेजेंट ऑक्सीजन है उसका जो पार्शियल प्रेशर है वो ग्रेट है। किसके कंपैरिजन में? ब्लड के कंपैरिजन में। जो ब्लड यहाँ पे प्रेजेंट है अंदर की तरफ पैरापोडिया में प्रेजेंट है, कैपिलरीज में जो ब्लड है उसके कंपैरिजन में जो ऑक्सीजन का जो पार्शियल प्रेशर है वो ज़्यादा है। तो इस वजह से जो ऑक्सीजन है वो यहाँ अंदर ब्लड में डिफ्यूज़ हो रही है। बिल्कुल इसी तरह से जो यहाँ पे ब्लड में जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो बाहर की तरफ डिफ्यूज़ हो रहा है, सराउंडिंग वाटर में डिफ्यूज़ हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका जो पार्शियल प्रेशर है वो ज़्यादा है किसके कंपैरिजन में? बाहर जो वाटर है उसके कंपैरिजन में, जिस वजह से जो कार्बन डाइऑक्साइड है बाहर वाटर में डिफ्यूज़ हो रही है। तो पार्शियल प्रेशर के डिफरेंस की वजह से ही ये जो है गैसेस एक्सचेंज हो रहा है। आई होप गाइज आपको ये दोनों टॉपिक अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं या अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को थम्स अप ज़रूर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे मैं कोई भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तब तक के लिए study well, success well, take care.